रोजगार बिल्कुल खत्म कर दिया, भ्रष्टाचार दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। जिस नौकरी के लिए पहले चार लाख रुपए देने पड़ते थे, अब उसी के लिए बारह लाख की मोटी रकम देनी होती है। ये हम नहीं कह रहे, ये कहना है इन परिस्थितियों से होकर गुजरने वाले ग्रामीणों का, यहाँ के बेरोजगार युवाओं का, जिन्होंने सत्तासीन बीजेपी सरकार पर कभी भरोसा किया था, लेकिन अब उनका ये भरोसा पूरी तरह टूट चुका है। गोहाना के लाठ गांव में जब Khabar Tahalka की टीम ने चुनावी मिजाज का जायजा लिया तो सरकार के लिए बेरुखी ही सामने आई। यहाँ हर वर्ग सिर्फ जगबीर मलिक को ही विधायक देखना चाहता है और तो और पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा की वापसी ही उनकी पहली खुशी है। देखिए लाठ गांव से नंदिनी सिंह की ये रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Tahalka, मैं हूं आपके साथ नंदिनी सिंह। इस वक्त हम मौजूद हैं गोहाना विधानसभा क्षेत्र के लाठ ग्राम पंचायत में, जहां पे हम लोगों का चुनावी मिजाज जानेंगे, किन मुद्दों को ध्यान में रखकर यहाँ की जनता वोट देगी। इक्कीस तारीख में महज छः दिन बचे हुए हैं और छः दिन बाद यहाँ पे विधानसभा चुनावों की तकदीर लिखी जाएगी। तो उसी क्रम में हम निकले हैं इस गाँव में। चलिए मेरे साथ पता करते हैं कि किन मुद्दों पर यहाँ के लोग वोट देंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं गोहाना विधानसभा के लाठ गांव में, जहां पे एक चौपाल लगी है। हमारे बीच में कुछ लोग हैं, यहाँ पे युवा भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, किसान भी हैं। तो आइए उनसे जान लेते हैं कि इक्कीस तारीख को जब वोट देंगे तो किन मुद्दों पर ध्यान में रख के देंगे। भाजपा सरकार का कहना है पर्ची की जो व्यवस्था थी हरियाणा में वो बंद हो गई है, तो क्या कहना है आप? आप युवा हैं, रोजगार है आप पे, क्या करते हैं?
रोजगार तो कतिये खत्म कर दिया, भ्रष्टाचार इतना फैला दिया, जो चार लाख में नौकरी लागे अरे बालक बारह लाख में लागे हैं।
कल तो मोदी जी ने कहा कि पर्ची और खर्ची दोनों बंद कर दी
ना पर्ची खर्ची कुछ भी बंद नहीं हो रहा, सारा न्यू का न्यू चल रहा है और ज्यादा होगी बढ़ गया के मन के मैं।
क्या लगता है कौन सी सरकार आपके लिए काम करेगी?
हमारे खातर तो हुड्डा एक नंबर का मार है, हुड्डा बिना हमारा ना नहीं होगा कितने भी।
हुड्डा सरकार। ताऊ वोट दे रहे हैं इस बार?
हाँ जी, बिल्कुल पक्का दे रहे हैं।
अच्छा, तो इक्कीस तारीख को क्या सोच के वोट देंगे? कौन से मुद्दे हैं जो आपको लगता है सरकार आपके लिए काम करेगी?
सरकार जी इसमें भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, मौतें डाके, चोरी डकैती,
हुड्डा बिना ना पानी।
बीजेपी, अच्छा, बीजेपी ने तो कहा कि जो खट्टर सरकार है उसने भ्रष्टाचार खत्म कर दिया।
हुड्डा बने हमारा ना जी, बिल्कुल नहीं करे। वो तो वैसे बोला ईमानदार सरकार है, इस समाज किसी की सुनाई नहीं।
किसी की सुनाई नहीं है। ताऊ वोट देंगे आप?
आ जाऊंगा।
बीजेपी कहती है कि किसानों के साथ बीज से लेकर बाजार तक खड़े हैं, क्या लगता है किसानों के लिए कुछ किया है सरकार ने?
हाँ, कुछ भी कुछ भी ना करे कहने,
तो सरकार तो कहती है कि उसने सम्मान सम्मान जो योजना,
कुछ भी दे रहे सामान है, हम तो उठा कर देंगे।
अच्छा
हाँ, ये तो सब कुछ को करे बड़ा बाट कर दिया नहीं।
अच्छा, जो आप गांव में खेती करते हैं आपकी जो लागत लगती है वो निकल आती है?
हाँ, कितना ये लगता है वो बात ना को कहानी ना, वो घर तो और देना पड़ रहा है।
अच्छा, ये हमारे बीच में एक बड़े बुजुर्ग हैं जिन्होंने कहा, एक नाराजगी प्रकट कर रहे हैं, उनका कहना है कि किसानों के लिए सरकार ने कुछ नहीं किया। ताऊ वोट देते हैं आप?
हाँ।
अच्छा, आ, क्या करते हैं, खेती बाड़ी है?
हाँ।
अच्छा, फसल जो फसल होती है लागत मिल रही है उतनी?
नहीं मिलता कुछ है।
काहे? सरकार सरकार तो कहती है कि किसानों के साथ खड़ी।
भी सुने।
हाँ बताओ।
फसल में जब आने लाभ आ जा वोटा जंदे नहीं, धान बिगड़े पड़े है के देखना है को।
भैया क्या बोले ये?
धान खराब हो रहे, फसल खराब होगी, को मुआवजा ना और कुछ।
अच्छा, धान फसल खराब हो गई, कोई मुआवजा नहीं दे रहे, तो अब की बार किसको देखेंगे?
पाछे ना दिया।
तो कौन सरकार आपके लिए काम करेगी बताइए?
हुड्डा।
हुड्डा सरकार। अच्छा भैया, अभी हमने तुम्हें देखा तुम ट्रैक्टर चलाते हो, तो कैसा चल रहा है तुम्हारा? डीजल के दाम बढ़े हैं घटे हैं, क्या असर पड़ा?
बहुत ज़्यादा बढ़ गया, कोई काम नहीं चल रहा, फसल के दाम पूरे नहीं हो रहे, खर्चा ज़्यादा हो गया। इस बार डीजल भी तीस पैंतीस रुपये ज़्यादा बढ़ गया।
पाँच साल पहले डीजल आ, सस्ती थी या अब सस्ती है?
पहले सस्ती थी।
तो अब क्या देखते हैं, बदलाव देख रहे हैं, क्या चाहते हैं?
बदलाव चाहते हैं हम।
इक्कीस तारीख को वोट देने।
भला करेगा तो हुड्डा सरकार ही करेगी।
अच्छा, इक्कीस तारीख को हुड्डा सरकार, मन बना वोट देते हैं आप?
सरकार।
हुड्डा सरकार को देंगे।
हुड्डा सरकार। तो वोट देवे आप?
हाँ, हुड्डा सरकार की।
अच्छा, बीजेपी तो कहती है कि उसने जितने वादे किए सारे पूरे किए, क्या लगता है?
एक भी पूरा ना कराया।
एक भी पूरा नहीं किया?
ना क्या, एक भी ना कराया पूरा।
वो तो कहती किसानों के साथ खड़े हुए हैं, भ्रष्टाचार खत्म कर दिया।
कितने भ्रष्टाचार कराया सारे ना किसानों के पास है।
बाबा, जो किसान आ, सम्मान योजना थी उसमें लोगों का पैसा आया? आप किसान हैं, कोई परिवार में
कोई कोई आया?
किसी कुछ नहीं आ रहा ना जी, कुछ नहीं आ रहा।
परिवार के जो बच्चे हैं उनको रोजगार मिला पाँच साल में?
ना जी ना, कति बिल्कुल भी नहीं।
नहीं मिला?
नहीं मिला।
अभी हम आ, हाँ बताइए।
एक यो फसल बीमा योजना, बीमा काट दे हैं, फसल का कुछ नहीं मिल रहा, किसान के पैसे पैसे कटने हैं और कुछ नहीं होना।
हाँ बताइए।
ऐसा किसान बीमा योजना चलाई थी सरकार ने, उसमें किसान को कुछ नहीं दिया। किसान के खाते से वापस पैसे काट लें, बोले हम इस अगर पैसा दें तो फिर किसान के पैसे से खाते से काट के पैसा ही दें, वो दें पूरा मुआवजा किसान को देते नहीं वो।
राम राम ताऊ, बताइए कि भाजपा कहती है कि बीज से लेकर बाजार तक किसानों के साथ खड़ी है, क्या कहेंगे?
किसाना का आएंगे तब बीमा काटे हैं, पछे धान खराब होए पानी में पाँच सात आदमी आएंगे दे के पीछे और किसे नहीं दी, अरे का लिख दिया आग पानी तो जो फसल खराब होगी उसका मुआवजा दें कोई ना। हम किसाना के लिए तो ऐसा काम कर रहे हैं, जानो पाकिस्तान के ही है।
वो तो कह रहे हैं भ्रष्टाचार खत्म कर दिया।
भ्रष्टाचार की खत्म हो रहा है।
अच्छा, पाकिस्तान के लिए काम वो कर रहे हैं। अभी एक बात बताइए, उन्होंने जब मोदी जब मोदी अपनी रैली करते हैं तो हमेशा कहते हैं कि उन्होंने तीन सौ सत्तर हटा दी, देश के लिए बहुत काम किया। नहीं, पहले प्रश्न सुनिए। तो क्या लगता है कि वो मुद्दे नहीं गिना पाते, विकास की बात तो नहीं करते, आपको भी लगता है?
बात इसी है, इन कहते हिंदू मुसलमान है, कब भारत पाकिस्तान है और कम को ना हिंदू रहे, सही नहीं तो आम आदमी की तो बात नहीं को।
ये तो जनता को भिड़ाते हैं आपस में, आपस में भिड़ा के जनता को भिड़ा दे आपस में, जाट को दूसरी जाति को भिड़ा दिया, पिछड़ी वर्ग को, मुसलमान उनको भिड़ा दिया, पटेलों को भिड़ा दिया।
तो आप कह रहे हैं कि जो भाजपा सरकार है लोगों को भिड़ाती है, आपको क्या लगता है?
हाँ, भिड़ाती है जी।
विकास के मुद्दे पीछे छोड़ दिए और इन सब बातों पे
और इनसे
जात पात का नारा दे दिया, जात पात का नारा दे दिया।
दे दिया,
पैंतीस पैंतीस एक न एक एक न और कुछ नहीं हो रहा है, आपस में भिड़ा के
जाति जोर घोल दिया लोगों के
बताओ बात है आपने में इन के करया है, एक पूरे सोनीपत जिले में पूरे हरियाणा में एक मेडिकल बनाया, कोई यूनिवर्सिटी बनाई हो, कोई रोड काटा हो, कोई बड़का ताई कितने जुन से बी ए एम ए करे हो बालक डी ग्रुप में डी ग्रुप में बेइज्जती करी ना तो जमाना की।
भाजपा
दो हजार पेंशन कह दे, दो सौ दो सौ रुपये बताया है भी नहीं, वो मतलब जो कर टूक दिखा कर लार चलाने वाली बात है।
भाजपा का कहना है कि खट्टर सरकार में हरियाणा सुखी समृद्ध सब कुछ है।
कुछ भी ना, आयु तीन बजल दिया रे हरियाणा ना फूके
ताऊ, हरियाणा उतनी तरक्की किया पाँच साल में
ना जी, कोई तरक्की नहीं हो रही।
की बार
ना जी, अब की बार हुड्डा सरकार आओगी जब तरक्की।
अब की बार हुड्डा सरकार, तीसरी बार हुड्डा सरकार।
ये थे हम गोहाना विधानसभा के एक गांव में, जहां पे हमने लोगों से पूछा तो लोगों की बड़ी नाराज़गी है। लोगों का कहना है कि जो किसान सम्मान योजना है जिसके बारे में भाजपा कहती है कि सीधा पैसा उनके खाते में जाता है, तो यहाँ पे अभी तक मैंने जितने भी लोगों से बात की उनका ऐसा मानना था कि अभी तक उनको इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। और जैसे भाजपा कहती है कि बीज से लेकर बाज़ार तक उनके साथ खड़ी हुई है, तो यहाँ पर भी जितने भी लोग थे उन सब ने बड़ी नाराज़गी जताई। तो ऐसे ही Khabar Tahalka का सफ़र चल पड़ा है। अभी हम और आगे गांव-गांव जाएंगे, जानेंगे कि जब इक्कीस अक्टूबर को जनता वोट देगी तो किन मुद्दों को ध्यान में रख के वोट देगी। कैमरामैन यादव शर्मा के साथ गोहाना विधानसभा से नंदिनी सिंह।
हरियाणा से जुड़ी खबरों की तह तक जाने के लिए सब्सक्राइब करें Khabar Tahalka, बेल आइकन को प्रेस करें।